हला अब इवान दिस इंग महांती वारियंट यो चानल फिनांसर पंडेत एक नए वीडियो के साथ मैं फिर आया हूँ हर एक दीन मीच्वल फंड और इंवेस्पेंट से रिलेटेड आपके लिए वीडियो लेकिया था वाकई में आप चाहते हो वीडियो का अपडेशन सबसे पहले मिले चैनल को सब्सक्राइब करो बेल आइकन को प्रस करो लाइक और सेर कड़ा ना भलो आज के वीडियो का क्या विश्लेशन हुगा मैं आज आपके सामने रखूंगा कि कल के दिन जो मार्केट में गिरावट हुआ उससे लाज केप मीच्वल फंड पे क्या असर दे बक्रसान हुआ और उसके साथ ही साथ मैं पृचले एक साल का यहाँ पे एमजी का परफॉर्मेंस आपके सामने रखूंगा कि पिछले एक साल में किस एंसी ने इन्वेस्टर को ज़्यादा पैसा बना के दिया है और कुछ ऐसे एमसी का भी नाम रखूंगा जिसमें पिछल एक साल में इन्वेस्टर को ज़्यादा खुस नहीं किया है रिटर्न के मामले वे लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले मीचुल फंड एन इन्वेस्टमेंट को लेके कम्प्लीट सलूसन चाहिए तो आप मेरे साथ जोड़ सकते हो पोर्टफोलियो का डिजाइन, पोर्टफोलियो का अलोकेशन इन्वेस्टमेंट प्लानिंग, फिनांसिल प्लानिंग, रिटार्मेंट प्लानिंग को लेके कोई क्वरी हो तो आप मेरे साथ जोड़ सकते हो जी हाँ, डिस्क्रिप्सिन बॉक्स में जाके पूरा डीटेल चेक करें और डीटेल के वेसिस पे वाटसप नमबर के थुरू आप मेरे साथ जोड़ सकते हैं चलिए सबसे पहले कुछ लाज केप मीच्वल फंड रखता हूं कि कल के गिरावट में कितना नुकसान देखने को मिला सबसे पहले अगर कैनल आपको ब्लूचीप फंड की बात करूं तो 2.43 परसंट का गिरावट देखने को मिला मिरा एसेट लाज केप फंड में 2.47 परसंट का गिरावट LGPC Index Fund Sensex Base 2.6 परसंट का गिरावट ब्रोडा BNP परिवास लाज केप 2.55 परसंट का गिरावट और UTI Master Share Fund की बात करें तो 2.48 परसंट का गिरावट देखने को मिला तो इन लाज के फंड में जो सबसे कम गिरा है वो आप देख सकते हो कैनल आपको ब्लूची फंड है 2.43 परसंट का गिरावट देखने को मिला है और जो सबसे ज़्यादा यहाँ पर गिरता हुआ देखने को मिला है वो आप यहाँ पर देख सकते हो HDFC इंडेक्स फंड जो सेंसेक्स बेस्ट है उसमें ज़्यादा गिरावट देखने को मिला है अब मैं आपके सामने कुछ ऐसा डाटा रखूँगा इट मिंस कि कुछ ऐसे मीच्वल फंड जिसमें कल सबसे ज़्यादा गिरावट देखने को मिला जी हाँ मैं यहाँ पर equity oriented mutual fund की बात कर रहा हूँ यहाँ पर जो सबसे ज़्यादा गिरा है कल के दिन वो quant value fund है almost 3.92% का गिरावट इंडेक्स में 2.64, 2.65% का गिरावट है जबकि यहाँ पर इस mutual fund ने almost 3.92% का negative return दिया यह सिर्फ एक दिन का है वहीं पर अगर quant infrastructure fund की बात करें 3.54% का गिरावट वहीं पर अगर मैं HDFC infrastructure fund की बात करूँ तो यहाँ जो एक दिन का गिरावट है वो 3.51% का गिरावट है वहीं पर अगर मैं Taurus Discovery fund की बात करूँ तो 3.49% का गिरावट है quant active fund में 3.46% का अधित बिल्ला Sun Life Pure Value fund की बात करूँ तो यहाँ पर 3.39% सुन्दरन Financial Fund की बात करूँ तो 3.38% सामको Flexi के fund की बात करूँ तो 3.37% का गिरावट England ASEAN Equity Fund की बात करूँ 3.34% अधित बिल्ला Sun Life PSU Equity Fund की बात करूँ तो यहाँ पर 3.3% का गिरावट देखने को मिला वहीं पर Invesco India PSU में भी 3.3, Quant Focused Fund में 3.26 and आधित बिल्ला Sun Life Dividend में 3.24% का गिरावट देखने को मिला आपने कुछी इस नोटिस किया होगा सबसे ज़्यादा जो गिरावट कल देखने को मिला वो सिर्फ Quant AMC के funds में देखने को मिला यहाँ पर देख सकते हो जो Quant के fund है, Quant Value Fund, Quant Infrastructure Fund, Quant Active Fund और यहाँ पर Quant Focused Fund इसमें गिरावट ज़्यादा देखने को मिला नोट आउट यह fund performance काफी बहतर करने है, पिछले एक साल, पिछले दो साल, पिछले तीन साल में देखा जाए, तो ऐसे mutual fund में काफी अच्छा return देखने को मिला है लेकिन market में कुछ भी ज़्यादा गिरावट होगा, तो ऐसे mutual fund पे ज़्यादा असर देखने को मिलेगा आपको return ज़्यादा देंगे, लेकिन गिरावट भी ज़्यादा होगा, क्यूं? क्यूंकि मैंने कई बार आपको बताया है कि इनके portfolio में mid cap और small cap का percentage ज़्यादा है, compare to अगर आप flexi cap mutual fund से compare करोगे, या mid cap से compare करोगे, या फिर आप large cap से compare करोगे तो जब mid cap और small cap का percentage ज़्यादा होगा, तो market में जब तेजी होगा, तो ऐसे mutual fund में return ज़्यादा देखने को मिलेगा, और अगर गिरावट होगा, तो ऐसे नुकसान दी ज़्यादा देखने को मिलेगा मैं सिर्फ equity oriented mutual fund के base पे यहाँ पे AMC का डाटा आपके सामने रखना चाहता हूँ, देखो अगर मैं एक साल का यहाँ पे compare करूँ, तो UTI सबसे number one पे है, यहाँ पे एक साल में 11.68% का return दिया है, जितने equity oriented mutual fund है, उस सारे fund का on the average जो return निकल कहा रहा है, वो 11.68% का है, यह जो एक साल का return देखने को मिला है, वो almost 10 से 11% के बीच में है, 10.34% आप कह सकते हो, तीसे number पे बात करूँ, तो PGIM India mutual fund जो है, वो यहाँ पे तीसे number पे है, almost 9.08% का एक साल का return दिख रहा है, यह सर्प equity based mutual fund का return है, वहीं पे अगर मैं चोथे number पे बात करूँ, तो Franklin AMC का साल में, चलिए आप कुछ ऐसे mutual fund भी आपके सामने रखता हूँ, जो पिछले एक साल में investor को नाराज की है, इट मिन्स कि वहाँ पैसा negative में दिख रहा है, अगर मैं यहाँ पे SEMCO की बात करूँ, तो SEMCO Asset Management में जो एक साल का return है, वो negative 16.55% के करीब में है, जी हाँ, equity oriented mutual fund का on the average return है, 16.55% का negative return, अगर मैं ITI mutual fund की बात करूँ, तो यहाँ पे जो negative return है, पिछले एक साल में 11.05% का negative return है, चलिए, वहीं पे मोती ललो स्वाल की बात करूँ, तो पिछले एक साल में 8.02% का negative return है, और Axis की बात करूँ, Axis के AMC ने पिछले एक साल में कुछ खास investor को आफा नहीं दिया है, जी हाँ पिछले एक साल में 7.34% का negative return दिखरा है, चलिए, अदिति बिल्ला सनलाइफ की बात करें, तो पिछले एक साल में 5.89% का negative return दिया है, वहीं पे अगर HSBC की बात करें, तो यहाँ पे 4.93% का negative return है, कुल मिला के अगर मैं सिर्फ equity oriented mutual fund का data देखू तो यहाँ पे जो performance काफी कमजोर देखने को मिला है, SEMCO, ITI, Axis and Motilal Oswal, वहीं पे अगर मैं आपके सामने बहतरी इन AMC की बात करूँ, पिछले एक साल में जो market में दबाव रहा है, लेकिन फिर भी जो investor को यहाँ पे अच्छा return दिया है AMC ने, वो है UTI, SDFC, PGM India and Franklin Templator, देख अगर आप देखोगे, तो Sensex से ज्यादा return वहाँ पे देखने को मिला है, लेकिन कई ऐसे mutual fund हैं, जो Sensex से ज्यादा गिरे हुए हैं पिछले एक साल में